हे विनर्स, हमारे गट में जब toxins जमा होने लगते हैं तो वो गट की जो इनर लाइनिंग होती है उसको डैमेज करते हैं, उसके साथ चिपके रहते हैं और फिर हमारे ब्लड स्ट्रीम में वो एंटर हो जाते हैं और फिर हमें तरह-तरह की बीमारियां देते हैं। और अगर आपने सिर्फ गट में जमा हुए toxins को रिमूव कर दिया, कचरा बाहर निकाल दिया, तो पूरे शरीर में रोग पैदा ही नहीं हो सकता। तो इस वीडियो का एक भी सेकंड मिस मत करना, वीडियो नहीं है ये, अमृत है। इसको अप्लाई करने के बाद इसके हीलिंग इफेक्ट्स आपको सिर्फ 24 घंटे में ही साफ दिखाई देने लग जाएंगे। तो हमारा शरीर रोग मुक्त हो, उसके लिए हम इजीली ये बॉडी क्लींजिंग कैसे कर सकते हैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा, ताकि हम रोग मुक्त रह सकें, एजिंग के प्रोसेस को स्लो डाउन कर सकें, अपनी इम्यूनिटी को बढ़ा सकें और एक मस्त जिंदगी जी सकें। अब आयुर्वेद के अकॉर्डिंगली आयुर्वेद कहता है कि सर्वेषाणाम रोगानाम निदानम कुपित मल, यानी सब रोगों का इलाज जो है वो कुपित मल का निदान कर देना है, शरीर से गंदगी को बाहर निकाल देना है। toxins जो जमा हो रहे हैं उन्हें अगर हमने बाहर निकाल दिया तो सभी रोगों का निदान हो जाता है। और इसके निदान के लिए सबसे पहला तरीका अपनी लार्ज इंटेस्टाइन को क्लीन करना है, जिसको मैं बहुत इजीली कुछ प्रोसेस में आपको समझाता हूं। जो हमारा क्लोन है ना, जो लार्ज इंटेस्टाइन, इसी से जो हमारा खाना है लास्ट में पूरा डाइजेस्ट होने के बाद हमारे रेक्टम से बाहर निकल जाता है और सबसे ज्यादा जो इनडाइजेस्टेड फूड है वो भी यहां पर इसकी इनर लेयर पर चिपक जाता है। हमें लगता है कि जो हमने आज खाया है वो कल तक सारा टॉयलेट जाने के बाद बाहर निकल जाएगा, पर ऐसा नहीं होता। बहुत से वेस्ट जो हैं वो सालों तक हमारी आंत में ही पड़े पड़े सड़ते रहते हैं और एक बार अगर अनडाइजेस्टेड फूड पार्टिकल्स यहां चिपकना शुरू हो जाएं तो वहां उनकी एक कॉलोनी बसनी शुरू हो जाती है और इसके संकेत जो है वो हमें बहुत तरीके से कॉन्स्टिपेशन, गैस, इनडाइजेशन और एसिडिटी से मिलते हैं। तो रूटीन में कैसे इस मदर गट को डिटॉक्सिफाई करना है जो आपको हमेशा हेल्दी रखेगी, उसके लिए सबसे पहली जो चीज है वो है कि खाने से 15 मिनट पहले आप कोई भी सैलेड खाइए, खीरा खाइए, ककड़ी खाइए, स्पेसिफिकली खीरा यानी क्यूकुम्बर। इसमें हाई फाइबर होने के कारण खीरा क्या करता है, अंदर स्क्रबिंग कर देता है, यानी जो हमारी इनर वॉल्स होती हैं जहां पर toxins होते हैं, खाना चिपका होता है, ये उनको रगड़ करके साफ कर देता है पेट को और आंतों को, जिससे खाने को मूव करना नीचे की तरफ जो उसका रास्ता है वो आसान हो जाता है, साफ हो जाता है। दूसरा, ये ल्यूब्रिकेशन भी कर देता है जिससे खाना चिपकता नहीं है। तीसरा, आपका पेट थोड़ा सा भरता है इससे, जिससे आप जो है खाने की ओवर ईटिंग नहीं करोगे। आपको कैलोरीज कम मिलेंगी पर विटामिन और मिनरल्स बहुत ज्यादा मिलेंगे। खीरा जो है ये एंटीऑक्सीडेंट्स का एक अमेजिंग सोर्स है। ये फैट को कट करता है, ब्लड शुगर को कम करता है, आपके दिल के लिए, हार्ट के लिए बहुत ही अच्छा होता है, बीपी को रेगुलेट करता है, एंटी कैंसरस होता है, बालों के लिए बहुत अच्छा है। तो एक छोटी सी हैबिट कि खीरा खान, सॉरी, खाना खाने से पहले कम से कम एक खीरा अच्छे से चबा चबा कर इसका मुंह में पानी जैसा पेस्ट बनाकर खा लीजिए। नेक्स्ट, दिन में कम से कम एक बार अजवाइन का पानी जरूर पिएं, और अगर ये दोपहर को हो खाने के बाद तो बेस्ट है। इसके लिए दो चम्मच भुने हुए अजवाइन के बीज या नॉर्मल अजवाइन को रात भर एक कप में भिगो दें, और जब अगले दिन आपको इसको पीना हो तो पीने से पहले इसको उबाल लें, उबाल करके ठंडा होने दें और ठंडा होने के बाद इसको पी लें। और कोशिश करें कि दोपहर के खाने के लगभग एक घंटे बाद अगर आप ये कर पाएं तो बेस्ट होगा। ये जो अजवाइन है ये बॉडी के उन ऑर्गन्स में जाता है जहां हैवी मेटल्स इकट्ठा होते हैं, ये उनको रिमूव करता है और उन मेटल से जो डैमेज होता है ये अजवाइन उनको भी रिपेयर करता है। सबसे ज्यादा जो टॉक्सिसिटी बॉडी में क्रिएट कर रहा है ना, वो कर रहा है एल्यूमिनियम। ये उसको भी detox करने की ताकत रखता है। सबसे ज्यादा ये मेटल आज हमारी बॉडी में एंटर हो रहा है और इसकी मेटल टॉक्सिसिटी आज सबसे ज्यादा बढ़ गई है। चाहे वो च्युइंगम जो होती है उसका रैपर हो, खाने की जो रोटी को रैप करने वाली फॉइल्स हो वो एल्यूमिनियम की आ रही हैं। बाजार में बहुत से ऐसे पैक्ड फूड्स जो हैं वो कैंस में मिल रहे हैं जो एल्यूमिनियम की हैं। बहुत से सॉफ्ट ड्रिंक्स जो हैं वो तो और भी खतरनाक है, क्योंकि उसके अंदर जो फिजी, जो जिसको हम सोडा बोलते हैं, वो होता है, वो एल्यूमिनियम के साथ, वो एल्यूमिनियम कहीं ना कहीं उसमें ज्यादा एब्जॉर्ब हो जाता है, जो धीरे-धीरे हमारी बॉडी के अंदर इकट्ठा हो रहा है। और ऐसा बोला जाता है कि हमारे देश में कभी भी एल्यूमिनियम के बर्तन तक नहीं होते थे, हमारे यहाँ तांबे और पीतल के बर्तन होते थे। एल्यूमिनियम के बर्तन जब अंग्रेज यहां पर आए, जब ईस्ट इंडिया कंपनी आई, तो उन्होंने जब जेल यहां पर बनाई, उन जेलों के अंदर कैदियों को एल्यूमिनियम के बर्तन में खाना दिया जाता था क्योंकि वो टॉक्सिक हो जाता था, इसलिए उन लोगों को एल्यूमिनियम के बर्तन यूज करके खाना दिया जाता था। लेकिन आज ये वाइडली अवेलेबल है, इवन हमारी किचन में बहुत से एल्यूमिनियम के बर्तनों ने जगह बना रखी है। तो कोशिश कीजिए सबसे पहले तो कि जितना हो सके एल्यूमिनियम में अगर आपको कोई भी चीज दिख रही है, मिल रही है, तो उसको थोड़ा सा अवॉइड कीजिए। लेकिन रोजमर्रा की जिंदगी में फिर भी ये एल्यूमिनियम कहीं ना कहीं हमारी बॉडी में एंटर होकर टॉक्सिसिटी क्रिएट कर रहा है। उसके लिए आप जो है अजवाइन का पानी जरूर पीजिए, ये उस हैवी मेटल टॉक्सिसिटी को आपकी बॉडी से निकाल देता है। और अजवाइन के इतने सारे बेनिफिट्स हैं, जैसे ये हमारे डाइजेशन को इंप्रूव करता है, गैस को कम करता है, जो बाउल मूवमेंट है उसको रेगुलेट करता है, ये जो एब्डोमिनल पेन कई लोगों को होता है उसको कम करता है, जो कफ एंड कोल्ड की बहुत लोगों को समस्या रहती है उसको कम करता है। इसके अंदर anti bacterial, anti fungal properties होती हैं जो कि किसी भी तरह के रोग से लड़ने की ताकत रखता है। एसिडिटी के ऊपर भयंकर रूप से काम करता है। अजवाइन और सेलरी जूस के और भी बहुत सारे बेनिफिट्स को एक अमेजिंग ऑडियो बुक है जिसमें डिफाइन किया गया है, जिसका नाम है detox and heal your health, जिसमें detox से रिलेटेड बहुत सी बातें बताई गई हैं, जैसे कि ट्रबल मेकर फूड्स कौन-कौन से होते हैं जो हमारे शरीर को परेशान करते हैं, जो detox नहीं होने देते, मोनो ईटिंग क्लिनजिंग क्या होती है, detox के लिए कौन से सप्लीमेंट्स लेने चाहिए और कौन से अवॉइड करने चाहिए। ये जो ऑडियो बुक है बेहतरीन है। ये ऑडियो बुक आपको Kukufm's पे अवेलेबल है, मिल जाएगी। Kukufm के बारे में अगर आप नहीं जानते तो ये इंडिया का लीडिंग ऑडियो शो प्लेटफॉर्म है जिसपे ढाई मिलियन से ज्यादा एक्टिव पेड सब्सक्राइबर्स हैं। और Kukufm पे बहुत ही इंस्पायरिंग ऑडियो बुक्स अवेलेबल हैं जिन्हें आप बहुत ही इजीली लैपटॉप या फोन कहीं से भी एक्सेस कर सकते हो। मैं इसे मोस्टली तब यूज करता हूं जब मैं ट्रेवल कर रहा होता हूं, और ट्रेवल करते करते मैं इसमें से बहुत सी ऑडियो बुक सुन, सुनता रहता हूं। इससे टाइम का बेस्ट यूटिलाइजेशन भी हो जाता है और इससे एक फायदा यह भी होता है कि जो स्क्रीन पे स्क्रोलिंग करने का मन करता है ना ट्रैवलिंग के दौरान, वो भी कम हो जाता है। तो इसका जो मंथली प्रीमियम subscription है वो सिर्फ और सिर्फ 99 रुपीज का होता है और फिलहाल ये इस पे भी 50% ऑफ दे रहे हैं अगर आप मेरा कूपन कोड ANR50 use कर लेते हो, यानी कि सिर्फ 49 रुपीज में अनलिमिटेड बुक्स कहीं भी कभी भी सुन सकते हो, वो भी अपनी रीजनल लैंग्वेज में। तो डाउनलोड करने के लिए इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन एंड पिन्ड कमेंट में मिल जाएगा, जरूर चेक कीजिएगा। और अब तो आपका डाउनलोडिंग एक्सपीरियंस और भी इजी और टाइम सेविंग हो गया है। Use this scan code to unlock the advantage to unlimited access to 10,000 plus audiobook shows on Kuku FM within a second. तो ये तो बात थी detox and heal your health की। वापस आते हैं नेक्स्ट क्लिनजिंग मेथड पर, जो कि है त्रिफला। त्रिफला हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को मजबूत करता है और toxins को रिमूव करने का सबसे पावरफुल औषधि इसको माना जाता है। इसको सुपर फूड भी कहा गया है आयुर्वेद में। इसमें होता है आंवला, इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है आंवले में, मिनरल्स होते हैं, अमाइनो एसिड्स होते हैं, आंवले में एंटी कैंसरस प्रॉपर्टीज होती हैं। दूसरा इसमें होता है हरितका, जिसको हरड़ भी कहते हैं, आयुर्वेद में इसको किंग ऑफ मेडिसिन भी कहा गया है। तीसरी चीज इसमें होती है बहेड़ा। ये जो बहेड़ा होता है ये antiviral and anti inflammatory, anti bacterial कई सारी प्रॉपर्टीज से लैस होता है। इन तीनों चीजों के कॉम्बिनेशन से बनता है त्रिफला। और ये त्रिफला सिर्फ बॉडी में खाने के उन toxins को ही नहीं निकालता है, बल्कि जो पेस्टिसाइड टॉक्सिसिटी होती है जो आज बहुत ज्यादा बढ़ रही है उसको भी खत्म करता है। अल्कोहल के कारण जो टॉक्सिसिटी बन जाती है ये उसको भी खत्म करता है। स्ट्रेस डिप्रेशन को भी खत्म करने में हेल्प करता है, क्योंकि हमारी बॉडी में जो हैप्पीनेस केमिकल्स हैं, जिसको मेजरली जिस केमिकल को हम सेरोटोनिन कहते हैं, उसका 95% प्रोडक्शन हमारे गट में होता है। तो जब हमारा गट रिलैक्स होगा तो सेरोटोनिन भी नियमित रूप से रिलीज हो पाएगा। तो सिर्फ बॉडी के लिए नहीं बल्कि माइंड के लिए भी ये एक कंप्लीट डिटॉक्सिफिकेशन औषधि है त्रिफला। इसको जरूर लीजिए। तो इसको रात को गुनगुने पानी के साथ एक टीस्पून या आधा टीस्पून आपको इसको रात को गुनगुने पानी के साथ लेना है, ताकि रात भर ये आपकी गट के ऊपर काम कर सके, उसकी क्लीनिंग कर सके। और सुबह जब आप मल त्याग करेंगे तो आप फील भी करेंगे कि बॉडी से toxins काफी हद तक रिमूव हुए हैं। इसको अगर आप पांच या छह दिन, महीने में पांच या छह दिन लेते हैं तो काफी है। बस अगर आप कोई, कोई भी प्रेग्नेंट अगर कोई लेडी है या आपको कोई डिजीज है, कोई मेडिसिन ले रहे हो, तो आपको इससे लेने से पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट जरूर कर लेना है, क्योंकि कई बार जो है ना, जो हम दवाई ले रहे हैं वो भी कुछ केमिकल्स ही हैं जो हमारी बॉडी में आते हैं, तो ये समझता नहीं है, ये उनके कुछ कंपाउंड्स को भी फ्लश आउट कर देता है। अदरवाइज ये कंप्लीटली सेफ है। महीने में पांच से छह दिन के लिए इसका कोर्स कीजिए, रात को लीजिए, अमेजिंगली आपकी बॉडी को क्लीन कर देगा और toxins को बाहर निकाल देगा। दूसरा, अपनी इंटेस्टाइन की सफाई करनी है तो इसबगोल लीजिए। इसबगोल जो है फाइबर में रिच होता है, बेस्ट लेक्सेटिव भी इसको कहते हैं, जो कि हमारी इनर गट की लाइनिंग को अमेजिंगली क्लियर करता है। ये एक पावरफुल प्रोबायोटिक भी है, जो हमारे गट में गुड बैक्टीरियाज होते हैं ना, माइक्रोब्स होते हैं, ये उनको ग्रो करने के लिए क्या चाहिए होता है, फाइबर चाहिए होता है। इसमें एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होती हैं जो बॉडी की किसी भी इंफ्लेमेशन को कम कर सकते हैं। स्टमक को बहुत अच्छे से क्लियर करता है, बाउल एबिलिटी को एनहांस करता है, जिससे वेस्ट आसानी से बॉडी से बाहर निकल जाता है। जो पैरास्टेलिक मूवमेंट होती है उसको भी स्टिमुलेट करता है, जिससे फूड प्रॉपर डाइजेस्ट होकर नीचे की तरफ मूव हो पाता है। आपका गट आपको thank you बोलेगा इसबगोल लेने के बाद। तो रात को सोने से पहले दो टीस्पून इसबगोल गुनगुने पानी में मिलाकर पी लीजिए और इसे तीन दिन तक लगातार लीजिए। ये गट को क्लीन कर देगा, रिपेयर कर देगा, टॉक्सिन फ्री बना देगा और हर महीने में तीन दिन इस प्रोसेस को जरूर अपनाइए। नेक्स्ट जो आपको करना है अपने को detox करने के लिए वो है डेयरी प्रोडक्ट्स को छोड़ दो, अगर आपको detox करना है तो। जी हाँ, जैसे कि मिल्क हो गया, बटर हो गया, चीज हो गया। अब हम जब भी डेयरी प्रोडक्ट्स कंज्यूम करते हैं ना, तो ये थोड़ा-थोड़ा हमारे liver को ब्लॉक करते रहते हैं। दूध और बटर आसानी से ब्रेक भी नहीं होते और ना ही आसानी से डाइजेस्ट होते हैं। इनफैक्ट ये हमारी आंतों की वॉल में चिपक जाते हैं, जिससे अच्छे न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब नहीं हो पाते। हमारी जो लिम्फेटिक वेसल है उसमें नेचुरल क्लेंजिंग के बहुत सारे सेल्स होते हैं जो बैड माइक्रोब्स को मारने की कैपेबिलिटी रखते हैं। और ये जो डेयरी प्रोडक्ट्स हैं ये इन सेल्स के बीच में आ जाते हैं, जिनसे ये पैथोजेंस मर नहीं पाते और फिर ये पैथोजेंस हमारी बॉडी को ही काफी नुकसान पहुंचाते हैं। इसलिए बॉडी को क्लिनज करना हो या detox करना हो तो डेयरी प्रोडक्ट्स को बिल्कुल अवॉइड कर देना चाहिए। और आज मॉडर्न साइंस की कई रिसर्चेस तो यहां तक भी बताती हैं कि ये जो डेयरी प्रोडक्ट्स हैं इनको छोड़ने के बाद बहुत से लोगों की हार्ट डिजीजेस रिवर्स हो रही हैं। लोगों की बॉडी में जो कोलेस्ट्रॉल है वो बहुत तेजी से कम हो रहा है, हार्ट अटैक का खतरा बहुत तेजी से कम हो रहा है। तो अगर आप फिर भी कहें कि नहीं जी हमको तो इसकी बहुत ज्यादा आदत है या हमें तो ये चाहिए ही चाहिए, तो मैं आपको ये बोल रहा हूं कि कम से कम हफ्ते में एक या दो बार के लिए डेयरी प्रोडक्ट्स को मना कर दीजिए जब आप detox करना चाहते हैं। तो बाद में अगर आपकी बॉडी को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता और अगर आपको लगता है कि हमारे लिए बिल्कुल सही है, सेफ है, तो लीजिए, कौन मना करता है। और हाँ, यहाँ एक चीज और जरूर ध्यान देनी है कि detox करने के अगले दिन सुबह सुबह कभी भी हाई फैट वाला खाना मत खाइए। अगर सुबह हाई फैट वाला खाया तो liver को सुबह सुबह ही ज्यादा बाइल जूस रिलीज करना पड़ेगा और रात भर पहले ही हमारा liver जो है वो toxins को रिमूव कर रहा था, डाइजेशन के प्रोसेस में लगा हुआ था। तो सुबह उठने के बाद उसको उन टॉक्सिन्स, toxins को बॉडी से रिलीज करना होता है। पर अगर सुबह सुबह आप हाई फैट लेते हैं तो वो टॉक्सिक चीजों को रिलीज करने की बजाय फैट को ही ब्रेक डाउन करने में बिजी हो जाता है, जिससे liver में रात से ही कलेक्ट हुई हुई पॉइजनस चीजें निकल ही नहीं पाती और धीरे-धीरे ब्लड में घुलने लग जाती हैं। तो अब समझते हैं detox के सेकंड कॉन्सेप्ट को, जिसको कोई फॉलो नहीं करता है और हाँ आज ना ही कोई इसके बारे में बात करता है और ना ही कोई बताता है।
अगर असल में detox करना है तो आपको अपनी स्किन को एक्सफोलिएट करना चाहिए, स्क्रब करना चाहिए, जो कि आपकी स्किन से डेड स्किन को और toxins को हटाने का एक बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। अब हमारी स्किन सेल्स का ना एक प्रोसेस होता है जिससे सबसे नीचे वाली जो स्किन है वो ऊपर आ जाती है, जैसे हमारे नेल्स और बालों के साथ ऐसा होता है। लेकिन स्किन का प्रोसेस जो है उससे थोड़ा सा स्लो होता है, इसके साइकिल को पूरा होने में लगभग 28 दिन का समय लगता है। लेकिन ऊपर की जो स्किन है इस पर toxins और डेड सेल्स की वजह से ये साइकिल प्रॉपरली नहीं हो पाता और स्किन के पोर्स भी toxins के कारण बंद होने लगते हैं। अब आप कहोगे कि हम रोज साबुन से तो नहाते ही हैं, नहाते हो? हाँ भाई, अगर, अगर हम साबुन से नहाते हैं तो हम तो बिल्कुल साफ हो जाते हैं। तो मुझे एक छोटी सी बात का आप जवाब दे दीजिए, अगर आपकी स्किन साबुन से नहाने के बाद साफ हो जाती है तो एक हफ्ते बाद आपको टॉवल धोना क्यों पड़ता है? वो टॉवल काला क्यों होने लग जाता है? क्योंकि एक्चुअल में वो जो स्किन के अंदर, पोर्स के अंदर जो टॉक्सिसिटी थी, जो गंद था, जो डेड स्किन के कुछ कंपोनेंट्स हमारी स्किन के उन सेल्स में कहीं ना कहीं रह गए थे, उनको निकालने का काम तो टॉवल नहीं किया है। जब हम नहाने के बाद उस टॉवल से स्क्रबिंग करते हैं, वही तो एक्सफोलिएट कर रहा है स्किन को, तभी तो टॉवल मैला हो रहा है। तो अगर आप अपनी बॉडी को detox करना चाहते हैं तो आपका बॉडी का जो सबसे बड़ा ऑर्गन है वो है स्किन। जो liver है ये हमारा इंटरनल सबसे बड़ा ऑर्गन है, लेकिन ओवरऑल सबसे बड़ा ऑर्गन स्किन है। इसकी भी डिटॉक्सिफिकेशन बहुत ज्यादा जरूरी है। और पहले के जमाने में क्या होता था, अगर आप देखेंगे जो हमारे पूर्वज थे, हमारे बड़े थे, वो इस स्किन के detox के लिए वो कुछ जो ऐसे, अ, सब्जियां होती थी ना, जैसे तोरी हो गई, कुछ ऐसे, कुछ एक दो मुझे एग्जैक्टली नहीं ध्यान आ रहा, लेकिन होती थी, वो सूख जाती थी, सूखने के बाद उनकी एक छाल सी बन जाती थी, वो उस छाल को या नारियल का जो, अ, ऊपर का जो, अ, छाल होती थी, वो उससे अपनी बॉडी को रगड़ते थे नहाते हुए, उससे स्क्रबिंग होती थी एक्चुअल में। और वो लोग उस जमाने में तो साबुन भी नहीं होते थे, वो सिंपल बेसन या मुल्तानी मिट्टी लगा करके नहा लिया करते थे और you know कोई दिक्कत नहीं होती थी। आज इतने सारे साबुन के बाद भी टॉवल हमारा ब्लैक हो रहा है, तो उसके लिए आप अपनी बॉडी की स्क्रबिंग जरूर कीजिए। हाँ, आज वो पॉसिबल नहीं है कि वो आप नारियल के वो चीज या वो वैसे आपको फ्रूट्स मिल सके जो सूख जाएं और उससे स्क्रबिंग करें, तो उसके लिए आपको बाजार में इस तरह के लूफाज बहुत ईजिली अवेलेबल हो जाते हैं, या फिर इस तरह के कुछ ब्रशेज होते हैं जो आपकी ड्राई स्क्रबिंग कर देते हैं। या फिर मैं क्या करता हूं, जो सबसे इजी और सिंपल प्रोसेस है, उसके लिए मैं एक टॉवल को लेता हूं, नहाने से पहले उस पूरे टॉवल को अपनी बॉडी पर अच्छे से स्क्रब कर देता हूं, रगड़ देता हूं। और जब आपने नहाने के लिए आप घुस गए, आप उसके बाद आपने बॉडी पर थोड़ा सा हल्का सा पानी डाला, उसको थोड़ा सा पानी को नीचे जाने दिया, फिर उस टॉवल को हल्का सा गीला करने के बाद पूरी बॉडी को अच्छे से रब कर दिया। और उसके बाद अगर आप चाहते हैं तो आप वो सोप या जो भी आप यूज करना चाहते हैं उसको यूज कीजिए। आप देखेंगे आपकी स्किन जो है एक्सफोलिएट होगी, उससे डेड स्किन बहुत अच्छे से बाहर निकलेगी और साथ ही बहुत सारे toxins भी बाहर निकलेंगे और स्किन भी ब्रीद कर पाएगी।
और अगर ऐसा हुआ तो आप देखेंगे वो स्किन के ब्रीद करने के कारण, वो स्किन के रिलैक्स होने के कारण बॉडी में टॉक्सिसिटी कम जमा होगी। और सिर्फ इतना ही नहीं, ऐसे एक्सफोलिएट करना अगर आप वीक में एक बार भी इसको कर लेते हैं तो ये आपकी स्किन को हेल्दी बनाता है, आपकी स्किन पर ग्लो लेकर के आता है, स्किन स्मूथ होने लगती है, स्किन का जो टेक्सचर है वो भी आप देखेंगे तो बहुत स्मूथ सा आपको फील होगा और धीरे-धीरे डेड स्किन, डल स्किन और toxins body से निकलने लगेंगे। बस हाँ, नहाने के बाद अपनी बॉडी को किसी भी अच्छे सरसों के तेल से या किसी भी और मॉइस्चराइजर से मॉइस्चराइज करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और हाँ, ये भी उम्मीद करता हूं कि आप इसको कल से ही या आज से ही शुरू जरूर कर देंगे। और हाँ, सबसे अच्छा डिटॉक्सिफिकेशन तो ये है कि आप जो प्रोसेस्ड फूड है, जंक फूड है, जो तला मला खाना है, जो भी हमारी जीभ को स्वाद देता है लेकिन हमारे बाकी सभी ऑर्गन्स त्राहिमाम त्राहिमाम जिससे करने लगते हैं, जो हमारी बड़ी आंत छोटी आंत को परेशान कर देता है, जो हमारे पेट में गैस्ट्रिक इश्यूज को क्रिएट करता है, ब्लॉकेज क्रिएट करता है, अल्सर्स क्रिएट करता है, इन सभी चीज़ों को रूटीन में ही अवॉइड करो। ये भी अपने आप में एक डिटॉक्सिफिकेशन हो जाएगा। और हाँ, आपने एक काम ज़रूर करना है कि आपने इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ये कमेंट करके ज़रूर बताना है कि इसमें से किस डिटॉक्सिफिकेशन के प्रोसेस को आप फॉलो करने वाले हो, या फिर ऑलरेडी बहुत से लोग अपनी हेल्थ के लिए अवेयर और कॉन्शियस होते हैं, आप किस प्रोसेस को फॉलो करते हो, किस चीज़ को अपनाते हो जो आपको लाइटर रखता है, आपको हेल्दी बनाता है। क्योंकि लोग सिर्फ वीडियो ही नहीं देखते, टेस्टिमोनियल्स भी पढ़ते हैं, कमेंट्स भी पढ़ते हैं और उनको एक you know हौसला मिलता है, एक, एक एविडेंस मिलता है कि हाँ बा-, बाकी भी बहुत सारे लोग इन चीज़ों को अपना रहे हैं और अपनी ज़िंदगी में बेनिफिट ले रहे हैं। तो कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलना कि आप किस चीज़ को आज से ही फॉलो करने वाले हो इस वीडियो के बाद और किन चीज़ों को आप ऑलरेडी फॉलो कर रहे हो जो आपकी बॉडी को लाइटर रखती हैं, toxins को बाहर निकालती हैं। तो मेरे दोस्त, वीडियो में कुछ भी नया मिला हो या ज़रा सा भी ये वीडियो आपको इतू सा भी अगर आपको ये वीडियो बेनिफिट दे पाए, लाइक नहीं चाहिए, सिर्फ जो चीज़ें बताई हैं इनको रिलीजियसली फॉलो कर लीजिए और इनको बाकी और लोगों के साथ शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आप अपनी हेल्थ के लिए और सेल्फ डेवलपमेंट के लिए बेहतरीन बुक्स को, ऑडियो बुक्स को सुनना चाहते हैं तो Kukufm का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, पिन कमेंट में भी मिल जाएगा, उसको जरूर चेक कीजिएगा।